जीवन में आपको कितना क्या प्राप्त होने वाला है ये हथेली की पर्वतें तय करती है। नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका आश्रम यूट्यूब चैनल पर। आज के अंक में हम बात करेंगे आपके जीवन में कितना सुख प्राप्त होगा, जीवन में क्या-क्या चीज़ें आपको प्राप्त हो सकती है, इसके विषय में। आइए आज का अंक हम शुरू करते हैं। जब भी हम किसी हथेली को देखते हैं तो सर्वप्रथम पर्वतों की स्थिति अवश्य देखनी चाहिए। हमारी ये पर्वत है guru parvat, बहुत ही महत्वपूर्ण है हमारे जीवन में। यदि guru parvat की स्थिति आपके हथेली में अच्छी है, ये स्थिति उच्च का है, मजबूत दिख रहा है, तो आपकी महत्वाकांक्षा उच्च होगी, जीवन में सब कुछ प्राप्त करने की इच्छा उच्च होगी, अध्यात्म की ओर रुचि होगी, धर्म की ओर आपका झुकाव होगा। आप जहां भी रहेंगे आपको समाज में अच्छी पद और प्रतिष्ठा प्राप्त होगी। ये हमारा guru parvat कहता है। तो guru parvat यदि यह स्थान आपका थोड़ा सा उभार लिया हुआ और मजबूत दिखे तो ये माना जा सकता है कि आपका guru parvat अच्छे अवस्था में है। यदि आपका shukr parvat जीवन में सबसे अधिक सुख की भावना आपका shukr parvat देता है। जीवन में कितना सुख मिलेगा, भौतिक सुख कितना मिलेगा, पारिवारिक जीवन कैसा होगा, पत्नी के साथ संबंध कैसे होंगे, इन सारी चीज़ों का आपके डायरेक्ट आपके शुक्र से संबंध है। शुक्र सौंदर्य का प्रतीक है, शुक्र सुंदरता का प्रतीक है, शुक्र वैभवता का प्रतीक है। शुक्र आपके भौतिक सुख सुविधा, आपके शान शौकत, अच्छे खान पान, अच्छे गाड़ी बंगले, अच्छे घर परिवार का सूचित करता है। तो आइए शुक्र पर देखिए। यदि आपका ये पोर्शन, ज़्यादातर लोगों का ये पोर्शन हमने देखा है कि वो शुभ या अच्छे अवस्था में ही होते हैं, लेकिन इस पर रेखाएं जो होती है वो उन्हें अशुभ कर देती है। यदि शुक्र पर आपकी बहुत अधिक आड़ी तिरछी रेखा इस प्रकार से जाल बनती हो तो ये शुक्र पर बाधा उत्पन्न करने का कार्य करती है। आपके भौतिक सुख सुविधा में, आपके पारिवारिक जीवन में, आपके वैवाहिक संबंध में, आपके जीवन से रिलेटेड सभी चीज़ों में, सुख सुविधा से संबंधित, भोग विलास से संबंधित हर चीज़ों में ये समस्या थोड़ी उत्पन्न करने वाली चीज़ होती है। तो शुक्र का अच्छा और शुभ होना अति महत्वपूर्ण है आपके सुखी जीवन के लिए। सुख का साफ सुथरा स्पष्ट होना और अच्छे स्थिति में होना अति आवश्यक है। दूसरा महत्वपूर्ण पर्वत जिसे जिसको हम देखते हैं, जो हमारे मन का कारक होता है, वो होता है ये Chandra parvat. आपके हथेली में Chandra parvat यदि अच्छे अवस्था में है तो आपका मन काफी प्रसन्न और उच्च विचार का होगा। मन चंद्र जो है शांति को दिखलाता है, चंद्र शीतलता को दिखलाता है, लेकिन चंद्र में किसी प्रकार की कोई निगेटिव चिन्ह उत्पन्न हो जाना, साथ में मस्तिष्क रेखा का झुकाव चंद्र की ओर अत्यधिक होना, ये आपको काल्पनिक बना देता है। सोचते अधिक हैं और चंद्र चंद्र पे किसी प्रकार की आड़ी तिरछी कट होना, अन्य रेखा होने आपको मानसिक परेशानी और चिंता में डाल सकता है। इस बात को ध्यान दें। तो Chandra parvat का शुद्ध होना और अच्छे रूप में होना अति आवश्यक है। जब आप मानसिक रूप से प्रसन्न रहते हैं, शुद्ध रहते हैं, तो आप किसी भी क्षेत्र में जीवन में आगे बढ़ सकते हैं। मस्तिष्क रेखा यदि ढलवा होकर इस प्रकार से चंद्र में आती हो तो आपकी कल्पनाशीलता बढ़ जाती है। आप आचार विचार तो बहुत करते हैं, कार्य करने में थोड़े से पीछे पड़ सकते हैं। हालांकि ये अन्य चीज़ों पर भी निर्भर करती है। आइए दूसरी स्थिति की हम बात करते हैं। आपका Shani parvat, Shani parvat अति उन्नत अवस्था में होना बहुत अच्छा नहीं माना जाता। Shani parvat सामान्य हो, सामान्य से अच्छा हो तो अच्छा है। Shani parvat दबा हुआ हो, कमज़ोर हो तो आपके डायरेक्ट कार्य क्षेत्र पर असर पड़ता है। आपकी भाग्य रेखा यहाँ चंद्र से या कहीं से भी निकले वो सीधा शनि पर पहुँचती है। शनि कर्म का क्षेत्र माना जाता है, शनि न्याय के देवता माने जाते हैं। तो Shani parvat का ठीक ठाक अवस्था में होना अति आवश्यक है। आपके आर्थिक सफलता के लिए, कार्य क्षेत्र में सफलता के लिए अति आवश्यक माना जाता है। सूर्य की बात करें तो Surya parvat अच्छा होने से आपको मान, प्रतिष्ठा, शासन प्रशासन की अभिरुचि, ऊर्जा, राजनीतिक सफलता, अन्य चीज़ों को दिखलाता है। तो यदि हथेली में आपकी पर्वतों की स्थिति, जातक के हथेली में बुध पर्वत अच्छे अवस्था में आपके व्यवसायिक रुचि, व्यवसाय के क्षेत्र में सफलता को दिखलाता है। आपको पैसे से पैसा बनाना, मनी मैनेजमेंट, अच्छे आचार विचार, नए तरीके से कार्य करना, नई चीज़ों को सोचना, इस प्रकार की चीज़ें बुध बतलाता है। तो आपके पर्वतों की स्थिति आपके हथेली के अनुसार बहुत कुछ कहती है। आपका मंगल यदि अच्छे अवस्था में है तो आपके अंदर साहस बहुत अधिक होगा। बड़े से बड़े कार्य आप साहस के बल पे कर सकते हैं। लोग रिस्क नहीं लेते, लेकिन ऐसे जातक जो रिस्क लेकर कार्य करते हैं और सफल होते हैं। तो हथेली में महत्वपूर्ण हो जाता है केतु पर्वत, राहु पर्वत। सभी पर्वतों की स्थिति अलग अलग होती है। राहु पर्वत अति महत्वपूर्ण हो जाता है। यदि राहु पर्वत यहाँ पर काफ़ी धंसा हुआ हो, कमजोर स्थिति में हो, आपके हर कार्य में अड़ंगा लगेगा, ये तय है। अगर राहु यहाँ पर कमजोर है और धंसा हुआ स्थिति में है तो आपके हर कार्य में अड़ंगा लगेगा। आप कोई भी कार्य करेंगे उसमें किसी न किसी तरह की समस्या ये राहु उत्पन्न करेगा। तो राहु जिनके हथेली में शुभ अवस्था में आ जाता है, ऐसे जातक उन्नति प्रगति अचानक से करते हैं। इसी को कहते हैं, आपने देखा होगा बहुत लोगों को कि रातों रात प्रगति उन्नति करते हैं। ऐसे जातक पर राहु का विशेष कृपा होता है। आज के अंक में इतना ही, धन्यवाद।